Hi everyone, welcome back to your own academy, that is Achievers Academy. I am your friend, your guider Nisha Sharma. So finally आपका इंतज़ार ख़त्म हो गया है भाई। और डी टी प्लस बी की हाल फिलहाल जो पोस्ट आई थी उसमें कुछ पोस्ट नहीं आई थी और हम बहुत चिंतित थे। सो फाइनली खुश हो जाओ भाई, डी टी प्लस बी की रिमेनिंग वैकेंसीज आ गई हैं जो बाकी थी, जिसमें हमारा मेजर सब्जेक्ट भी आ गया है। ठीक है, अब बात कर लेते हैं डी टी प्लस बी की। आपको पता है पहले जो वैकेंसीज आई थी पी आर टी टी जी टी की डिटेल वीडियो में बना चुकी हूँ about syllabus, notification, strategy and everything. ठीक है, अब बात कर लेते हैं इसका पार्ट नंबर सेकंड, जो अब वैकेंसीज आई हैं उनके बारे में। तो पहली वाली भरनी स्टार्ट हो गई है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ मे से, एवरीबडी नोज। अब जो वैकेंसीज आई हैं ध्यान रखना वो फोर जून से अप्लाई करना स्टार्ट होंगे, मतलब चार जून से फॉर्म भरना स्टार्ट होगा और तीन जुलाई तक फॉर्म भरा जाएगा। तो सबसे पहले तो ये डेट ही याद कर लेना, और ये नोटिफिकेशन बिल्कुल आज ही आया है twenty seventh of May today. ठीक है, तो फोर सिक्स एंड थ्री सेवन ये दो डेट्स याद करना। चार जून से फॉर्म भरना स्टार्ट होंगे और क्लोजिंग डेट है तीन जुलाई। अब देख लेते हैं वैकेंसीज कौन सी आई हैं जो मेजर वैकेंसी है, जैसे कि बंगाली है, बहुत आ, कम स्टूडेंट्स देखने को मिलते हैं। अब जो अपनी सबसे मेजर वैकेंसी आई है भाई दिस वन, जिसका हम बहुत वेट कर रहे थे, my subject trained graduate teacher, मतलब सब्जेक्ट फॉर द स्टूडेंट्स। तो tgt English की मेल एंड फीमेल, और वैकेंसीज भी कोई कम नहीं है, नंबर ऑफ मैथ्स के इक्विवेलेंट ही आई हैं। एक हज़ार उनतीस इंग्लिश मेल की हैं और नौ सौ इकसठ इंग्लिश फीमेल की वैकेंसीज हैं, जिसमें जनरल कैटेगरी की आप देख सकते हो चार सौ तिरासी पोस्ट हैं, फीमेल की तीन सौ इक्यासी हैं। और यहाँ पर ध्यान रखना दिल्ली में male female means male female ही है। जैसे यूपी में आप दोनों वर्ग में अप्लाई कर सकते हो, दिल्ली में मेल मेल में अप्लाई करेगा, फीमेल फीमेल में ही अप्लाई कर सकते हैं, तो ध्यान रखना इस चीज़ को। ठीक है, और एससी की सिक्सटी नाइन है, एसटी की वन फिफ्टी टू है, तो टोटल मतलब one thousand and twenty nine hundred के अराउंड है। तो आप ये देख लेना ये वाली, ठीक है, ये जनरल कैटेगरीज की हैं, ये टोटल है और ये बाकी का है, तो ये वैकेंसीज़ हैं। इसके अलावा आपको उर्दू की वैकेंसी भी देखने को मिल रही है भाई, जिन्होंने उर्दू से किया हुआ है tgt, तो उर्दू की वैकेंसी भी है। और संस्कृत की भी हमारे यहाँ डोमिनेटिंग होती है, तो संस्कृत की वैकेंसी भी है जिसमें आठ सौ छियासठ और ग्यारह सौ, वाओ, मतलब संस्कृत की भी नंबर ऑफ अच्छी हैं, बट इंग्लिश की भी हम कम वैकेंसीज नहीं कहेंगे ना बहुत ज़्यादा, लेकिन मैथ्स और उसके इक्वलेंट ही आई हैं एस एस की, तो अच्छी वैकेंसी है। और टीजीटी पंजाबी की भी वैकेंसी आई है। ठीक है, तो यही आई थिंक सब्जेक्ट हमारे रिमेनिंग थे उस वाली नोटिफिकेशन में, और ये यहाँ पर आ गए हैं। अब यदि बात करें क्वालिफिकेशंस की, और सबको पहले भी हम डिस्कस कर चुके हैं पहली वाली में, बट फिर से देख लेते हैं, जैसे इंग्लिश को ही हम खोल लेते हैं। ठीक है, अब देखिए tgt English की मेल फीमेल क्वालिफिकेशन तो वही है, सेम बात है। ठीक है, तो इसके अंदर क्या है आपके पास बैचलर डिग्री, you know आपका बीए होना या इंग्लिश ऑनर्स होना या कुछ भी है, मतलब ग्रेजुएशन के इक्विवेलेंट है, आपने इंग्लिश ऑनर्स किया है, आपने बीए किया है, आपने दो साल अपना सब्जेक्ट इंग्लिश ज़रूर पढ़ा होना चाहिए विथ 45% मार्क। ध्यान रखना Haryana में कंडीशन होती है कि तीनों साल आपने उस सब्जेक्ट को पढ़ा होना चाहिए और 50% मार्क्स होने चाहिए। This is the condition of Haryana government, so don't be confuse, ये दिल्ली गवर्नमेंट की कंडीशन है। दिल्ली गवर्नमेंट कहती है कि आपने सब्जेक्ट को टू ईयर्स पे पढ़ा है और 45% मार्क्स में पढ़ा है। ठीक है, और यहाँ पर एक और ये बात कह रहा है कि आपके पास एक सब्जेक्ट इलेक्टिव लेवल होना चाहिए। इलेक्टिव का मतलब जिसको हम खुद सेलेक्ट करते हैं। तो आपको पता है हम करते ही हैं इंग्लिश, हमारे पास मान लो कंपलसरी है तो या तो हमने एसएस ले रखा होगा या मैथ ले रखा होगा या साइंस का सब्जेक्ट ले रखा होगा, तो मतलब कॉम्बिनेशन बन जाता है। इंग्लिश वालों को ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, तो ध्यान रखना। तो यही कॉम्बिनेशन है भाई, तो यही सबके लिए सेम सेम है। सी टी आपका जो CTET है, central eligibility test, C TET required है, आपको पता है without C TET you can't fill D triple S B, T G T and P R T, क्योंकि PGT लेवल पे नहीं होता है, ठीक है। तो CTET कंपलसरी है, अदर स्टेट का नहीं माना जाएगा। जैसे कुछ बच्चे कमेंट करेंगे ma'am UPTET, ma'am S TET, कोई भी टेट नहीं माना जाएगा, सिर्फ आपका CTET क्लियर होना चाहिए। और CTET भी ध्यान रखना आपका 90 मार्क्स के क्लियर होना चाहिए। लेकिन जो दिल्ली के बच्चे हैं उनका ओबीसी एससी का जो भी होता है 82 83 आप सब वैलिड होंगे यदि आप दिल्ली के हो तो। लेकिन ओबीसी कैटेगरी ध्यान रखना, इन्होंने स्पेशल लिखा हुआ जो ओबीसी कैटेगरी है आउट ऑफ दिल्ली, मान लो हम Haryana के हैं और आपके 84 मार्क्स हैं बट आप ओबीसी में आते हो, तो आप वहाँ दिल्ली में जनरल में काउंट होंगे। सिर्फ ये कंडीशन इन्होंने ओबीसी वालों के लिए मेंशन की हुई है, तो आप वहाँ जनरल कैटेगरी में काउंट होंगे, मतलब आपके 83 मार्क्स है तो you can't fill the form, आपके CTET में 90 मार्क्स ही होने चाहिए, ठीक है। और कुछ एज रिलैक्सेशंस दी हुई हैं, एज रिलैक्सेशंस, तो फॉर्म भरने की फ़ीस इसकी कोई बहुत ज़्यादा कभी भी नहीं होती डी टी प्लस बी की, फीमेल्स के लिए तो आई थिंक ये फ्री ही रहता है, ठीक है। बाकी इसमें कुछ एज रिलैक्सेशंस की सौ रुपये फ़ीस है, काफ़ी कम है फ़ीस, सही है, मतलब होनी चाहिए, अनएम्प्लॉयड के लिए इतनी फ़ीस होनी चाहिए। और आपको पता है यदि हम एग्ज़ाम की स्कीम की बात करें तो एग्ज़ाम जो है आपका टू पार्ट्स में होगा। आपका जो एग्ज़ाम है वो टू हंड्रेड मार्क्स का एग्ज़ाम होगा TGT का, 200 नंबर का एग्ज़ाम होगा, जिसमें पार्ट वन एंड पार्ट टू आपके टू पार्ट्स गिवन होंगे। पार्ट वन भी हंड्रेड मार्क्स का और पार्ट टू भी हंड्रेड मार्क्स का, जो कुल दो घंटे में आपको करना है। मतलब स्पीड का बहुत ध्यान रखना है डी टी प्लस बी के एग्जाम में, स्पीड नहीं होगी तो आप पेपर को नहीं क्रैक कर पाएंगे। और नेगेटिव मार्किंग भी रहती है पॉइंट टू फाइव की, मतलब आप चार क्वेश्चंस यदि रॉन्ग कर देते हैं तो आपका एक सही नंबर भी कट जाता है डी टी प्लस बी में, ये बात भी आपको ध्यान रखनी है। पेपर वन का जो पार्ट वन वाला सेक्शन होगा, पार्ट वन वाले सेक्शन में आपको हिंदी, इंग्लिश, रीजनिंग, मैथ्स और GS, GS means general studies, जिसमें स्टेटिक जीके वाले भी कॉन्सेप्ट आ जाते हैं, खेल वेल, प्राइज, नोबल। मैंने बहुत डिटेल्ड वीडियोस बना रखी हैं about syllabus, about strategy, about books, everything you will find in my syllabus playlist on my channel, ठीक है। पार्ट टू की यदि हम बात करें तो मेरा सब्जेक्ट इंग्लिश है, मैं इंग्लिश पढ़ाती हूँ मेनली, तो इंग्लिश की यदि हम बात करें तो पार्ट टू हंड्रेड मार्क्स का आएगा, जिसके अंदर जो है लिखा होता है सिलेबस में चार राइटर आएंगे, बट ऐसा कुछ भी नहीं है। Shakespeare, Wordsworth, Galsworthy and Milton, but ऐसा कुछ भी नहीं है। कंप्लीट लिटरेचर से क्वेश्चन आते हैं, complete figure of speech, literary term से क्वेश्चन आते हैं, पैडागोजिकल इश्यूज आते हैं पंद्रह बीस नंबर के, grammar, vocab, each and everything you will find in the part two, ठीक है। तो सब कुछ आपको आएगा, तो आपको ध्यान रखना है, पेपर की तैयारी बहुत अच्छे से करना है। इसके ऊपर मैंने बहुत वीडियोस बना रखी हैं, यहाँ हम सिर्फ इन्फॉर्मेशन शेयर कर रहे हैं, ठीक है। और फोर्टी परसेंट आपको लेने ज़रूरी होते हैं, क्योंकि फोर्टी परसेंट जनरल कैटेगरी और थर्टी फाइव एस सी वगैरह के लिए। फोर्टी परसेंट भी आप स्कोर नहीं करेंगे तो आपका चाहे पोस्ट खाली रह जाए बट आपका पॉइंट नहीं किया जाएगा। और बाकी आपको पता है यहाँ सिर्फ मेरिट का सवाल है, जो मेरिट में रहेंगे भाई वही जीतेंगे, धुरंधर वही होंगे, आपको पता है।
रिजर्वेशंस की बात करें तो वही थोड़ा बहुत जो कंडीशंस होती हैं। और एज रिलैक्सेशंस की बात करें तो एज रिलैक्सेशंस SC ST के लिए 5 ईयर हैं, मतलब वैसे 32 हैं, 32 साल हैं, बट आप SC ST हैं तो आपको 5 साल बढ़ गए, मतलब 37 ईयर तक आप भर सकते हो। OBC को 3 साल का रिलैक्सेशन है, मतलब 35 ईयर तक आप भर सकते हो। PWD 10 ईयर्स का रिलैक्सेशन है। तो ये मतलब आपकी कुछ एज रिलैक्सेशंस हैं। इसके अलावा जो डिपार्टमेंटल है, मतलब जो दिल्ली में ऑलरेडी जॉब कर रहे हैं, लाइक कोई PRT में कर रहा है या कोई गेस्ट में कर रहा है, तो उन सबको भी अपनी अपनी कंडीशंस हैं। 5 ईयर अप टू मतलब एज जो है ग्रेस दी गई है। और कुछ जैसे फीमेल्स होती हैं, लाइक कोई विडो है, किसी का डिवोर्स हो चुका है, तो जो वुमेन है मतलब उसके पास एक सर्टिफिकेट है कि वो अपने हस्बैंड से सेपरेट रहती है, लाइक तो इस टाइप की फीमेल्स के लिए भी एज रिलैक्सेशंस गिवन है यहाँ पर, ठीक है। बट जनरल कैटेगरी की बात करें तो 32 ही है भाई जनरल कैटेगरी के लिए एज रिलैक्सेशन। होप सो ये बढ़ जाए, देखते हैं, ठीक है। तो I think this all about the DSSSB detail and hope so आपको ये डिटेल हेल्पफुल होगी। और now if you want the coaching about the DSSSB exam, specially I paper 1 avail for all the subjects, लेकिन पेपर 2 की यदि मैं बात करूं तो इंग्लिश का स्पेशल है और मैथ्स का है हमारे पास और SST का है। पेपर 2 हमारे पास ये तीन है, English, maths and SST। English का आपको पेपर 1 पेपर 2 का अलग अलग बैच भी अवेल है। Achievers Academy App का लिंक मैं दे दूंगी, आप जाके देख सकते हैं। पेपर 2 के लिए और इंग्लिश का आप कॉम्बो चाहेंगे जिसमें पेपर 1 पेपर 2 दोनों होगा, वो भी एक दो दिन के बाद आपको ऐप पे देखने को मिल जाएगा। सो आपको इन्फॉर्मेशन लगी अच्छी तो आप इसको शेयर कर सकते हैं। जो बच्चे पहली बार जुड़े हैं मैं बता दूं, my channel dedicated for teaching exams, you will find all strategies, all videos, all all things related to DSSSB on my playlist, syllabus playlist. So bye bye, take care, have a nice day, thank you.